हेलो दोस्तों, हम इस वीडियो में reasoning के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन को ट्रिक के साथ सॉल्व करने वाले हैं। सभी क्वेश्चन इम्पोर्टेंट लिए गए हैं जो आपकी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं, जैसे SSC, रेलवे, पुलिस एग्जाम्स में पूछे गए क्वेश्चन हैं सभी। तो चलिए शुरुआत करते हैं। ये प्रैक्टिस Set-04 है, इस प्रैक्टिस सेट को पूरा देखिएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं पहले क्वेश्चन से। आप भी प्रत्येक क्वेश्चन का आंसर देने की कोशिश करें अपने से, अगर आपको समझ में आता है तो। पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित प्रश्न में दिए गए विकल्पों में से संबंधित शब्द को चुनें। इसमें आपको जिस प्रकार लेखक का संबंध कलम से है, उसी प्रकार दर्जी का संबंध किससे है ये आपको बताना है। प्रश्न चिन्ह के स्थान पर ऑप्शन में से आपको ऑप्शन चूज करना होता है। तो यहाँ पे देखो किस तरह से आप आंसर देंगे। जिस प्रकार लेखक कलम का प्रयोग करता है, उसी प्रकार दर्जी सुई का प्रयोग करेगा। तो करेक्ट आंसर है इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन। बेसिक सा क्वेश्चन है, आसानी से आंसर कर सकते हैं और देख सकते हैं आप एनटीपीसी एग्जाम्स में पूछा गया है, आरआरबी एनटीपीसी एग्जाम्स में। अब दूसरे क्वेश्चन का आंसर करें। उस विकल्प का चयन करें जिसका तीसरे पद से साथ वही संबंध है जो दूसरे पद का पहले पद से है। तो इसमें जैसे कि हम पहले दूसरे टाइप का क्वेश्चन कर रहे हैं, हम पेडियाट्रिक्स का संबंध चिल्ड्रन से है, तो न्यूरोलॉजी का संबंध किससे होगा? तो इसमें न्यूरोलॉजी का संबंध किससे होगा? तो यह है ब्रेन से। करेक्ट आंसर है इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन। अच्छा क्वेश्चन है, ये भी आरआरबी एनटीपीसी एग्जाम्स में पूछा गया है। तो आप ये ना समझें सभी क्वेश्चन ये किसी न किसी परीक्षाओं में पूछे गए हैं पहले। तीसरे क्वेश्चन का आंसर करने की कोशिश करें। जो हृदय का संबंध कार्डियोलॉजी से है, तो वही संबंध आपको वृक्क का बताना है। तो आप देख सकते हैं मैंने ये तीसरा टाइप करा रहा हूँ आपको reasoning का। तो मैं आपको इसी तरह से डेली प्रैक्टिस कराऊंगा इम्पोर्टेंट क्वेश्चन की, जो आपको इस टाइप के क्वेश्चन जल्दी कहीं से नहीं मिले, मिलेंगे प्रैक्टिस करने को। तो आप कंटिन्यू जुड़े रहिएगा, मैं आपको प्रैक्टिस सेट के थ्रू आपको डेली reasoning की प्रैक्टिस कराने वाला हूँ, वो भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन के साथ। तो हृदय का संबंध कार्डियोलॉजी से है, तो वृक्क का संबंध किससे होगा? नेफ्रोलॉजी से। तो राइट आंसर है बी ऑप्शन। इस क्वेश्चन का राइट आंसर है बी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। चौथा क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन का आंसर करें। उस विकल्प का चयन करें जो तीसरे शब्द से उसी प्रकार संबंधित है जिस प्रकार दूसरे पद से पहले संबंधित है। तो यहाँ पे देखेंगे शर्ट का संबंध परिधान से है, तो हार का संबंध किससे होगा? अच्छा क्वेश्चन है, सभी आंसर करें। देखो आरआरबी एनटीपीसी एग्जाम्स में पूछा गया क्वेश्चन है, तो आप इस क्वेश्चन का आंसर किस तरह से देंगे? शर्ट का संबंध परिधान से है, तो यहाँ पे हार का संबंध किससे होगा? आभूषण से। तो राइट आंसर है इस क्वेश्चन का C option. C option correct answer है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं।
पाँचवें क्वेश्चन का सभी आंसर करने की कोशिश करें अपने से। जिस प्रकार दस्ताना हाथ से संबंधित है, वैसे ही आपको बताना है टोपी किससे संबंधित होगी। तो आप देख सकते हैं दस्ताना हाथ में पहना जाता है तो टोपी कहाँ पहनी जाती है? सिर में। तो करेक्ट आंसर है इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन। ऐसे क्वेश्चन आपकी परीक्षा में पूछे जाते हैं, तो ये ना समझें कि हम इतने सिंपल क्वेश्चन क्यों कर रहे हैं, क्योंकि आपके एग्जाम में reasoning का क्वेश्चन पूछा जाता है तो reasoning में ये क्वेश्चन ज़रूर पूछे जाते हैं। तो आप इस टाइप के क्वेश्चन ज़रूर प्रैक्टिस करें अगर आपकी परीक्षा में सिलेबस में reasoning का पोर्शन है तो। अब छठवें क्वेश्चन का आंसर करेंगे सभी। उस विकल्प का चयन करें जो जिसमें युग्म के शब्दों के बीच वही संबंध है जो दिए गए युग्म के शब्दों के बीच है। अब देखो नेक्स्ट टाइप आ गया है, इस क्वेश्चन का सभी आंसर करेंगे। जैसे कि यहाँ पे दे रखा है कैट का संबंध म्यू से, तो यहाँ पे उसी ग्रुप को चयन करना है जैसे जिन दोनों में ये रिलेशन बन रहा है। तो यहाँ पे कैट का संबंध म्यू, मतलब कैट कैसे करती है, म्यू म्यू करके चिल्लाती है। उसी प्रकार डक, ये ऑप्शन ही इसका राइट आंसर है। डक कैसे करती है, क्वैक, तो करेक्ट आंसर है ए ऑप्शन। अच्छा क्वेश्चन है, आरआरबी एनटीपीसी एग्जाम्स में पूछा गया है, तो आप देख सकते हैं। अगर आप रेलवे एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट साबित होंगे और आपको पढ़ने ही चाहिए। साथ में क्वेश्चन का सभी आंसर करें, उस विकल्प का चयन करें जो तीसरे शब्द से उसी प्रकार संबंधित है जिस प्रकार दूसरा शब्द पहले से संबंधित है। अब मैं आपको इस तरह से क्यों पढ़ता हूँ, आप भी सोच रहे होंगे। जब तक आपकी प्रैक्टिस नहीं हो जाती ये सब पढ़ना होता है। जैसे ही आपकी प्रैक्टिस अच्छी हो जाती है तो आपको ये सब कुछ नहीं देखना होता है, क्योंकि समय नहीं है एग्जाम में इतना, आपको डायरेक्ट क्वेश्चन पर आना होता है। जैसे कि क्वेश्चन यहाँ से शुरू होता है, बिहार का संबंध झारखंड से है, उसी प्रकार छत्तीसगढ़ का संबंध किससे होगा। अब आप देख सकते हैं, अच्छा क्वेश्चन है, इस लॉजिक पर कोई नहीं पहुंचा होगा जल्दी, क्योंकि देखो आपको मैं आपको बताने वाला हूँ इसका आंसर किस तरीके से देना है। आरआरबी एनटीपीसी एग्जाम्स में पूछा गया है, तो देख सकते हैं बिहार, बिहार का, बिहार का संबंध झारखंड से किस तरह से है कि बिहार से अलग होके झारखंड बना था। उसी प्रकार छत्तीसगढ़ किससे अलग होके बना था, तो ये बना था मध्य प्रदेश से। तो राइट आंसर है इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन। अच्छा क्वेश्चन है, देख सकते हैं आप सभी क्या इसमें लॉजिक लगाया गया है। अब आठवें क्वेश्चन का आंसर करें, हाथ का संबंध अंगुली से है, वही संबंध आपको पेन का संबंध बताना है। तो हाथ का संबंध अंगुली, मतलब हाथ में अंगुली होती है, उसी प्रकार पेन में क्या होती है, निब। करेक्ट आंसर है ये ऑप्शन। अब आप सोचेंगे पेन में तो स्याही भी होती है, लेकिन इस तरह से लॉजिक नहीं दे सकते आप, क्योंकि हाथ में छोटा भाग मतलब पूरा हाथ होता है, फिर उसके बाद छोटी होता, छोटा भाग होता है उंगली। उसी प्रकार पेन में पेन पूरी होती है, उसके बाद निब। तो करेक्ट आंसर ए ऑप्शन होगा, न कि सी ऑप्शन। तो ध्यान दीजिएगा थोड़ा, अच्छा क्वेश्चन है, रेलवे एनटीपीसी एग्जाम्स में पूछा गया है। अगर आप रेलवे एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं तो आप कंटिन्यू जुड़े रहिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे कोई भी वीडियो आती है तो आपको इस तरह से प्रैक्टिस करने को मिल सके। एंटमोलॉजी इंसेक्ट से संबंधित है, तो इथीमोलॉजी का संबंध किससे होगा? अच्छा क्वेश्चन है, आप आंसर करेंगे सभी। तो एंटमोलॉजी में इंसेक्ट कीड़ों का अध्ययन किया जाता है, उसी प्रकार इथीमोलॉजी में बर्ड्स। इसका राइट आंसर है B option. B option correct answer है। अगले क्वेश्चन का आंसर करेंगे। दसवें क्वेश्चन का आंसर करो सभी। दसवें क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? जिस प्रकार घोड़े का संबंध गाड़ी से है, उसी प्रकार कार का संबंध किससे होगा? तो आप देख सकते हैं गाड़ी में क्या है, घोड़े। घोड़े एक इंजन की तरह काम करते हैं, उसी तरह कार में क्या काम करता है, इंजन। तो देख सकते हैं सिंपल सा क्वेश्चन है। डी ऑप्शन इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। अच्छा क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। ग्यारहवें क्वेश्चन का सभी आंसर करेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं, उस विकल्प का चयन करें जो तीसरे शब्द से उसी प्रकार संबंध रखता है जो पहले शब्द दूसरे से संबंध रखता है। तो यहाँ पर जैसे कि हम इस टाइप के क्वेश्चन कई देख चुके हैं, अब आप इसका आंसर इजीली कर सकते हैं। तो गुरुत्वाकर्षण खोज से रिलेटेड है, उसी प्रकार टेलीफोन का संबंध किससे होगा? अब आप इसमें आंसर कर सकते हैं, सिंपल सा क्वेश्चन है। जिस प्रकार गुरुत्वाकर्षण खोज से संबंधित है, खोज, तो उसी प्रकार टेलीफोन, टेलीफोन का क्या हुआ था, आविष्कार। जिस प्रकार गुरुत्वाकर्षण की खोज हुई थी, उसी प्रकार टेलीफोन का क्या हुआ था, आविष्कार। तो राइट आंसर है इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। बारहवां क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन का सभी आंसर देंगे अगर आपको समझ में आता है तो। देखो कोई भी क्वेश्चन परीक्षा में ऐसा नहीं है जो पूछा नहीं गया है, मैं उन्हीं क्वेश्चनों को आपको कराऊंगा डेली जो पहले परीक्षाओं में पूछे गए हैं। तो आपको वो क्वेश्चन करने चाहिए जो एग्जामिनर पहले पूछ चुका है, क्योंकि इस टाइप के क्वेश्चन रिपीट होते हैं या उससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आपको इस टाइप के क्वेश्चन की प्रैक्टिस अगर अच्छी होती है तो आप परीक्षा में कोई भी क्वेश्चन नहीं छोड़ेंगे, क्योंकि आप प्रीवियस पेपर को नहीं देखते हैं तो आप कहीं न कहीं सिलेबस से बाहर पोर्शन को पढ़ लेंगे, इसलिए आपको प्रीवियस क्वेश्चन को पढ़ना चाहिए। बारहवें क्वेश्चन का आंसर करें। हिने हिनाना का घोड़े से वही संबंध है जो मेमयाना का संबंध किससे है? तो यह है बकरी का। तो करेक्ट आंसर है D option. D option right answer है इस क्वेश्चन का। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। इस क्वेश्चन का सभी आंसर करें। उस विकल्प का चयन करें जो दूसरे शब्द से उसी तरह ठीक उसी तरह संबंधित है जिस तरह तीसरा शब्द चौथे से संबंधित है। तो यहाँ पर जैसे बोला गया है प्रश्नवाचक चिन्ह का संबंध स्पाइडर से है, तो बैरेक का संबंध शोल्डर से है। तो आप देख सकते हैं बैरेक का संबंध शोल्डर से है, तो मतलब शोल्डर कहाँ पर रहते हैं, बैरेक में। उसी प्रकार स्पाइडर कहाँ पर रहता है, ये रहता है वेब में। करेक्ट आंसर है D option. D option right answer है। अच्छा क्वेश्चन है और ये आरआरबी ग्रुप डी एग्जाम्स में पूछा गया है, मतलब रेलवे एग्जाम्स में पूछा गया है क्वेश्चन, देख सकते हैं आप सभी। अब इस क्वेश्चन का आंसर करें। अब मैं आपको इस लैंग्वेज को नहीं पढ़ूंगा क्योंकि हमको प्रैक्टिस कर चुके हैं काफ़ी, तो आपको अब इस लैंग्वेज की ज़रूरत नहीं है, आप अब डायरेक्ट आंसर करेंगे इस क्वेश्चन का। जिस प्रकार प्रसन्नता दुख से रिलेटेड है, संबंधित है, वैषम्य का संबंध किससे होगा? तो आप देख सकते हैं प्रसन्नता का विलोम क्या है, दुख। उसी प्रकार वैषम्य का संबंध मतलब इसमें विलोम क्या होगा, समरसता। समरसता इसका राइट आंसर है बी ऑप्शन। अच्छा क्वेश्चन है, देख सकते हैं बी ऑप्शन इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, पंद्रहवां क्वेश्चन है। अब आपको मैं इस लैंग्वेज को नहीं पढ़ूंगा, समय नहीं रहता है परीक्षा में, अब आपको ये पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, हम प्रैक्टिस कर चुके हैं, तो हम इस क्वेश्चन पर डायरेक्ट आंसर देंगे। क्लोज का रिलेटेड है ओपन से, तो कट रिलेटेड होगा किससे, बताओ किससे रिलेटेड होगा कट। तो आप देख सकते हैं ये भी एक दूसरे का विलोम है। किसी चीज़ को क्लो क्लोज करते हैं तो उसे ओपन भी करते हैं, कट करते हैं तो उसे अटैच करते हैं। करेक्ट आंसर होगा ए ऑप्शन। ए ऑप्शन इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अच्छा क्वेश्चन है, देख सकते हैं आप। तो ए ऑप्शन इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। रेलवे एग्जाम्स में पूछा गया है। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिएगा प्लीज़, और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। और आपने हमारे सभी प्रैक्टिस सेट नहीं देखे हैं तो इसका लिंक आपको मैंने इसी वीडियो के लिंक डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दिया है, आप वहां से प्लेलिस्ट के थ्रू सभी वीडियो को देख सकते हैं जो इससे पहले आपको करा चुका हूं। तो आप ज़रूर देख लिए देखिएगा आपकी परीक्षा से पहले। Thanks for watching my video.